दोस्तों, ये है new Royal Enfield Meteor 350 Supernova variant जो कि जीपीएस नेविगेशन, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और स्मार्ट फीचर्स के साथ आता है। meteor 350 में तीन वेरिएंट और सात कलर का ऑप्शन मिलता है। ये meteor 350 का Supernova blue कलर है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इसमें आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, माइलेज क्या है, इसकी ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं इसके फ्रंट से स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पर आपको एक बड़ा सा ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड ग्लास मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है और नीचे आपको हेडलाइट मिल जाती है हेलोजन में, जिसके साइड में आपको जो है एलईडी डीआरएल और यहाँ पर आपको क्रोम का एलिमेंट मिल जाता है और इसके जो इंडिकेटर है वो आपको हेलोजन में मिल जाते हैं। और इसके नीचे की साइड में आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर इसका जो मडगार्ड है वो आपको फाइबर में मिलता है, मेटल में नहीं मिलता है। और यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले टायर की ग्रिप को देख सकते हैं। इसके फ्रंट और रियर में आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और इसके सस्पेंशन के ऊपर रिफ्लेक्टर दिया गया और तीन सौ एम एम डायमीटर की डिस्क ब्रेक दी गई है, जैसा कि इसमें आपको dual channel ABS braking system मिलता है। और यहाँ पर आपको 100 बाई 90 सेक्शन का टायर साइज मिल जाता है और 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील और यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं जिसमें 41 mm का फॉर्क दिया गया है। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें आपको एनालॉग और डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिलता है। इसके ऊपर की साइड में आपको स्पीडोमीटर मिलता है जो कि एनालॉग में दिया गया है। बीच में आपको ट्रिप मीटर मिल जाता है जो कि डिजिटल में मिलता है। यहाँ पर आपको टर्न सिग्नल इंडिकेशन और फ्यूल की indication, battery indication, gear neutral indication, ABS indication, main headlight indication मिलती है। और यहाँ पर आपको फ्यूल की रीडिंग देख सकते हैं और यहाँ पर आपको डिजिटल क्लॉक और गियर पोजीशन इंडिकेटर और यहाँ पर आपको जो है किलोमीटर की रीडिंग देख सकते हैं। इसके ट्रिप मीटर को एडजस्ट करने के लिए जो बटन है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है जिससे जीपीएस को इनेबल करके टर्न बाय टर्न आप अपनी डेस्टिनेशन पर जा सकते हैं और आप इसकी डिस्प्ले में भी देख सकते हैं। और इसके जो साइड मिरर हैं दोस्तों वो आपको क्रोम फिनिश के साथ मिल जाते हैं जो कि राउंड शेप में दिए गए हैं। और इसके स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है ट्रिप मीटर का बटन और यहाँ पर आपको लो बीम, हाई बीम और पासिंग स्विच, इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिलता है। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है इंजन किल और इसी में आपको सेल्फ का स्विच और नीचे आपको हैजार्ड लाइट का स्विच मिलता है। तो अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो ये देखने में काफ़ी अच्छी लगती है और यहाँ पर आपको 15 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिलती है और इसके ऊपर आपको जो है royal enfield का थ्री में लोगो और नीचे की साइड में आपको ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन मिल जाता है ब्लू कलर के साथ। और इसके नीचे की साइड में यहाँ से आप इसके इंजन को देख सकते हो जो कि और न्यू डिजाइन के साथ दिया गया है और जिसमें आपको जो है पांच गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है। और यहाँ पर आपको 170 mm की ग्राउंड क्लियरेंस और साइड स्टैंड के ऊपर आपको इंजन कट ऑफ का सेंसर मिल जाता है। अगर इसका साइड स्टैंड लगा हुआ तो ये बाइक स्टार्ट नहीं होगी। और यहाँ पर इसके इंजन के हेड के ऊपर आपको एक सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करें इसके इंजन और पावर की, तो इसमें दिया है 349 सीसी का air and oil cooled four stroke single cylinder BS6 fuel injected engine जो देता है 20.4 पीएस की पावर, 6100 पर और 27 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है 4000 आरपीएम पर। इसके माइलेज की बात करें तो कंपनी इसका माइलेज क्लेम करती है 41 kmpl का, बट नॉर्मली आपको इसमें जो है 35 से 40 kmpl का आसानी से माइलेज मिल जाता है। तो दोस्तों जैसा कि इसका जो इंजन है वो एक नए सिरे से डिजाइन किया गया है, जिसका जो इंजन है वो पूरा का पूरा चेंज कर दिया है। अब इस इंजन में आपको वाइब्रेशन की जो पहले प्रॉब्लम होती थी अब इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर आपको meteor 350 का स्टिकर दिया है। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट और ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड मिल जाता है। इसकी सीटिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको स्प्लिट टाइप की सीट मिल जाती है और सीटिंग कंफर्ट की बात करें तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको कंफर्ट मिलने वाला है इस बाइक में। और इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी सॉफ्ट और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की सीट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और पीछे की साइड में आपको एक बैक रेस्ट भी मिल जाता है जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर रहा है। और सीट के ऊपर आपको जो है royal enfield की बैजिंग देखने को मिल जाती है। इसका जो ग्रैब हैंडल है वो आपको इसके बैक रेस्ट में ही देखने को मिल जाता है। इसके पीछे की साइड में आपको royal enfield का थ्री में लोगो और इसकी जो टेल लैंप है वो आपको राउंड शेप में मिलती है, जिसके साइड में आपको क्रोम का एलिमेंट मिल जाता है। उसके जो इंडिकेटर हैं वो आपको हेलोजन में मिल जाते हैं। नीचे आपको जो है रिफ्लेक्टर और नंबर प्लेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो इसके रियर के सस्पेंशन की बात करें तो इसमें आपको मिल जाते हैं twin tube emulsion shock absorber with six step adjustable pre load type के सस्पेंशन, जिसको आप आसानी से एडजस्ट भी कर सकते हैं। और इसके रियर में आपको 140 बाई सेवेंटी सेक्शन का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील और यहाँ पर आपको 270 mm डायमीटर की डिस्क ब्रेक मिल जाती है। इसके पीछे भी आपको जो है एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिज़ाइन को देख सकते हो जो कि काफ़ी स्टाइलिश दिया गया, काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको क्रोम की प्लेट भी मिलती है और यहाँ पर आपको meteor 350 का स्टिकर मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके इंजन की दूसरी साइड को देख सकते हो। यहाँ पर आपको स्पार्क प्लग का ऑप्शन मिलता है और थोड़ी सी क्रोम की फिनिश मिलती है। इसका जो एग्जॉस्ट है वो आपको क्रोम के साथ मिलता है। और यहाँ पर आपको royal enfield की बैजिंग और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट और ब्रेक पैड और यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का इस बाइक में ऑप्शन नहीं मिलता है, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ से देख सकते हैं। और इससे इसके एग्जॉस्ट के कॉर्नर के ऊपर देखोगे तो यहाँ पर आपको जो है ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है। इस बाइक में आपको सिंगल हॉर्न ही देखने को मिलता है और यहाँ से आप इसके फ्यूल टैंक को देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को सुना देता हूं। तो सबसे पहले हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों जो शोरूम में बाइक रखी थी उसमें पेट्रोल नहीं था, तो उसकी वजह से मैं आपको उसका साउंड नहीं सुना पाया। लेकिन ये वाली जो बाइक है वो न्यू बाइक है। जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट कर सकते हो दोस्तों। तो अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो ये royal enfield meteor 350 का सुपरनोवा वेरिएंट है जो कि ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ आता है और इसकी ऑन रोड कीमत है दो लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ अड़सठ रुपये, two lakh forty five thousand six hundred sixty eight rupees. ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है Kolkata bike zone Royal Enfield showroom की, जो कि Nowapara Chinar Park कोलकाता में स्थित है। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और आप इस शोरूम पर भी विजिट कर सकते हैं। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो Devmtr चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर देना, जिससे कि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए आपके पास। Thank you दोस्तों।